को वी चुर्क यह यह वाला काम कर लेते हैं फिर हम अपना वरकाउट करेंगे। यह बात नहीं बोल सकती हूं क्योंके मेरे साथ भी यही यह होता है। लेकिन इसका मतलब फ्रेंट जिह नहीं है कि अब आप अपने जुरुछ बाहर निकल रहा है। जब आप जो फरज़ करना है झांफों सब्सक्राइब आहें किया है तो आपास समय को सब्सक्राइब कर सकते हैं वीदियो में आपको एक्सेuğ कमी हैं लेकर 10-10 मिनट को परका है मैं के रहा है यह पूरी है इसे ही fat कम हो रहा है लेकिन इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले सबसे पहले तो आप सबी लोग मुझे कॉमेंट करकर के बताइए कि आपने से कितने सारे ऐसे लोग हैं जो बहुत ज्यादा बीजी रहते हैं जिनके पास समय की बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है ताकि मु अगर आपने पैरों को हम बोड़ेंगे इस तरीके साथ आपको बैठ जाना है यह हलका सापने पैरों को हम बोड़ेंगे इस तरीके से से बहुत ज्यादा जरूरत नहीं है थोड़ा सा ही मुड़ना है अब आपको करना क्या है यह जो आपके हाथ है उनकी जो अंगलिया है उनको इस तरीके से एक दूसरे में मिलाए और पहले सबसे पहले अपने हाथों को उपर की तरफ उठाएंगे और सास को छोड़ते सास को खीछते हुएं पीछे की तरफ जाना है ठीक है हाथ को ओपर की तरफ लाईए सास को छोड़िये तच करिए पीछे की तरह बहुत ज्यादा पीछेerver नहीं GATA ही ठोड़ा सा ही जाना है अगर आपका पेड़ ज्यादा हो तो को सकता है कि आप अपने पेरों की जो अगो लिया है उनको टच ना कर पाएं तो कोई परेशानी नहीं है अगर आप यहां तक आ सकते हैं तो यहां तक कर सकते हैं कोई दिखकर नहीं है तो चलिए मैं आपको इसकी पूरी टेर्वार फक्रेस करके बता देती हूं देखिए इस तरीके से हातों को इस तरीके से मोड़ा पह 3, 4, 5, 6, 7, नाक से आपको सास को लेना है और उसे सास को छोड़ना है, नाक से खीचा, उसे छोड़ा, नाक से खीचा, मुह से छोड़ा, मैंने आपको इसको 10 बार बताया है, आपको थोड़ा सा जाधा करना होगा, कम से कम 25 तो आप कर पा रहे हो, अब आपको इन एक्सेस को आराम से बैठे बर्ठे करना है, तो अच्छे से अपना एक्सेसाइज में फस्ट डालिए और जल्दी से जल्दी आप आपके पेट पर इसका बहुत अच्छा एक्ट हो रहा है, अब देखी जो नेक्स्ट एक्सेसाइज उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने दोनों पैरों को अच्छे से ऊपन करके बैठ जाना है, जितना आप इजली कर सकते हैं, कोशिश करी अच्छे से अप करना क्या है, एक हाथ को इस तरीके से अपने इस थाइपर रखना है, दूसरे को उपर की तरफ आपको अपर की तरफ पर जाएंगे और उपर का जो हाथ है, उसको उपर की तरफ लाचते हुए नीचे की तरफ थोड़ा सा कोशिश करेंगे, जितना आप जुका सकते हैं कुए प्रेक्टिस करके बताती देखें one साज को कैसे लेना है नीचे जब जाते हैं तो साज को छोड़ेंगे वपस आते हैं तो साज को अगर चोर्णे के साथ करते हैं कि कैलरी जादा से ज्यादा बढे होती है जलिदी से एक पीट करता है। लेकिन अगर परिशाले हैं तो नॉर्मल कर सकते हैं से कम आपको करना है इसको 30 वार 15 बार आपका 10 तरश और 15 बार दूसरी तरफ फ़ आ रहा हो ध्यान यह दोनों हातों को हमें क्या करना है अपने सर के पीछे लगा लेना है और बस बैटे-बैटे हमें क्या करना है अपने पैर को उठाना है अपने नी से हमें एलबो को टश करना है फिर बापस आना है फिर इस तरीकी से टश करना है तो सामने से ही दिखाती हूं इसलिए बहुत और आप अच्चे से तरफ मुव कर सकते हैं तो कोशिच करें थोड़ा सा अपने आपको उसलिए मैं बहुत अच्छे की तरफ करने को जितना अच्छे से आपको रएंगे उतने ही अच्छा आपके देखे पार होगा और यहां पर साइड पर तो कोशिश करिए अच्छे से करने को तो कितना हो गया हमारा टू वर्ड रिलैक्स आप आराम से इसको 30 से लेकर 40 वादी कर सकते हैं कोई परेशा नहीं होगी आपको इस करते समय आप चाहिए जो नेक्श्टेक्स उसके लिए आपको क्या करना है सबसे पहले आप से लेट जाईे अपने बैडड़ पर जिस पर भी आराम से कर रहे हैं यह लेट गए अब आपको क्या करना है दोनों हातों को अपने कमर के नीचे इस तरीके से रख लेना है यह आप पर पैरों को उपर की तरफ उठाना है इस तरीके से और धीरे-धीरे हमें क्या करना है एक पैर को नीचे दूसरे को उपर यह आपको करना है देखी प्रक्टिस करके 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 एक को होल्ड करके रहना है दूसरे को नीचे की तरफ ले जाना है पिर दूसरे वाले को होल तरफ ले जाना है साज को नॉर्मल रखना है बहुत अच्छे आपके पेट पर इसकी रज्जेश मिलेंगे इस पेशली अगर आपका यह लोवर बैली लटका हुगा है तो आपका लोवर बैली कम होने वाला है था इसका फैट जाएगा आपको पूरा यहां से लेकर यहां तक लोवर जो बॉड़ी है आपको इस पर बहुत अच्छे इसकी इफेक्ट देखने वाले हैं यह सारी एक्सराइजी लगवक एक एक दो दो मिनट में हो जाएगी चार से लेकर पांच एक्सराइज है जिसको अगर आप दो तीन तीन सेट पर भी करते हैं तब भी आपकी लग इसे ही फैट बहुत अच्छे रिडूस होने वाला है लेकिन एक्सराइज और डाइट आपको दोनों पर ही ध्यार रखना होगा